हेलो दोस्तों, नमस्ते, राम राम। कैसे हैं आप सब? मैं हूं उषा सैनी और देखिए आज मैं आपको ये ग्लव्स बनाने का तरीका बताऊंगी। और ये जो है हाफ फिंगर वाला है, इसी में ही चाहे तो हम ये पूरी कवर कर सकते हैं, लेकिन ये मैंने हाफ बनाए हैं और इनका बनाने का क्या तरीका है ये बताऊंगी और बहुत आसान तरीके से बताऊंगी दोस्तों। और अच्छा लगे तो आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और लाइक करें, कमेंट करके बताएं कि कैसा लगे और वीडियो को शेयर कर दिया करें। ये देखिए, ये जो बॉर्डर डिज़ाइन है, इससे पहले जो मैंने वीडियो डाली है उसमें मैंने ये तरीका बताया बॉर्डर बनाने का। ये थोड़ा सा अलग तरीके से बनता है और ये ग्लव्स के हिसाब से मैंने इसलिए बनाया कि ये एकदम बॉर्डर जो है टाइट रहता है, ये लूज नहीं होगा कभी भी इस तरह से। और उसके बाद मैंने ये जो बची हुई ऊन पड़ी थी मेरे पास वही मैंने यूज की है। आप कलर कोई भी लगा सकते हैं, एक कलर में भी बना सकते हैं और इससे ज़्यादा कलर भी लगा सकते हैं। तरीका क्या है बनाने का, कैसे कैसे इसमें कितने फंदे डाले हैं वो सब मैं आपको बताऊंगी। और थोड़ी सी वीडियो बड़ी हो जाती है इस तरह से जब हम स्टेप बाय स्टेप बताते हैं। अगर आप बनाना चाहते हैं तो पूरी वीडियो देखिए, तो बहुत ही आसान तरीके से बताने की कोशिश करूंगी मैं आपको ये ग्लव्स बनाने का तरीका। काफ़ी कमेंट थे मेरे चैनल पे ग्लव्स सिखाने के, तो फिर मैंने सोचा चलो आज मैं ग्लव्स का वीडियो बनाती हूँ। अब मैंने एक ये इसीलिए तैयार कर लिया कि जिससे कि मैं आपको इसमें थोड़ा सा बता सकूं, समझा सकूं कि कैसे कैसे ये बनता है। अब देखिए, बॉर्डर आप जितना बड़ा या छोटा बनाना चाहें आप उतना बना सकते हैं। ये मैंने इतने साइज़ का बनाया, अभी मैं आपको इंची टेप से नाप के बताती हूँ। ये देखिए, ये तीन इंच का बॉर्डर है, तीन इंच का बॉर्डर बनाया है मैंने। और ये जो बॉर्डर में फंदे आप देख रहे हैं ये फोर्टी थ्री फंदे हैं। फोर्टी थ्री फंदे का लेडीज़ के हिसाब से या गर्ल्स के हिसाब से बिल्कुल सही रहता है। अगर आप जेंट्स का बनाते हैं तो थोड़े से ज़्यादा फंदे डलेंगे, वो मैं आगे वीडियो में जेंट्स का भी शेयर करूंगी। और बच्चों के में भी कितने फंदे डालने चाहिए, आज मैं लेडीज़ का और गर्ल्स का बताऊंगी। ये एक फुल साइज है, इसमें आप फोर्टी थ्री फंदे डाल के बना सकते हैं। ये फोर्टी थ्री फंदे बने हुए हैं। अब फोर्टी थ्री फंदे डाल के मैंने तीन इंच का बॉर्डर बनाया है और छः सिलाई है ये। यहाँ से ये जो लाइट कलर लगाया ग्रीन, यहाँ से यहाँ तक छः सिलाई हैं। छः सिलाई बनाने के बाद हमारा अंगूठे के फंदे बढ़ने शुरू होंगे। और फोर्टी थ्री फंदे इसलिए डाले हैं कि आप देखिए फोर्टी थ्री के जो फोर्टी टू के हाफ फंदे हैं, इक्कीस इक्कीस फंदे, ट्वेंटी वन इधर और ट्वेंटी वन इधर, और एक फंदा ये बीच में, इसके साथ हम हर बार एक फंदा इधर बढ़ाएंगे और एक इधर। यहाँ तक हमें सत्रह फंदे बढ़ाने हैं। सत्रह फंदे का यह अंगूठा बना हुआ है। अब यहाँ से मैं आपको फंदा बढ़ाने का तरीका बताती हूँ और फिर उसके बाद आगे का कैसे कैसे बनाना है वो बताऊँगी।
ये देखिए, इसके लिए मैंने ये बॉर्डर बनाने के बाद जो मैंने पहना है इसके साइज़ का बॉर्डर बना के, और ये जो देख रहे हैं आप, ये छः सिलाई हैं। छः सिलाई मैंने बना ली और फंदे हाफ हाफ कर लिए। फोर्टी थ्री फंदे हैं ना, तो ट्वेंटी फन फन ट्वेंटी वन फंदे ये हैं और ट्वेंटी वन फंदे ये हैं। अब ये जो एक फंदा है ये वाला, ये मैंने यहाँ इसमें निशान के तौर पे, जिससे कि भूल ना लगे, इस पे मैंने यहाँ मार्कर लगा लूँगी मैं। और ये जो एक फंदा है, फोर्टी थ्री फंदे हैं ना, ट्वेंटी वन ये, ट्वेंटी वन ये, और ये बीच का जो फंदा बचा, इसके सहारे हमें हर बार एक फंदा इधर बढ़ाना है और एक इधर बढ़ाना है। तो फंदा बढ़ाने का तरीका आप देख लें। फंदा हमें इस तरीके से बढ़ाना है कि जाली ना पड़े, यहाँ हमें होल नहीं करना। ये देखिए, ये मैंने इसमें फंदे बढ़ाए हैं जो आप दिख, आपको ये दिख रहे हैं एक एक करके, इसमें बिल्कुल भी होल नज़र नहीं आएगा। तो फंदा बढ़ाने का तरीका मैं आपको बता देती हूँ। ये देखिए, ये जो बीच का फंदा है, इसके साथ वाल साथ से हमें ये ऐसे उठाएंगे, यहाँ से उठा के, और सिलाई में हमें इस तरीके से डालना है। सिलाई में ऐसे नहीं डालना, ऐसे नहीं डालेंगे, ऐसे डालेंगे तो होल हो जाएगा। सिलाई में हम डालेंगे ऐसे, और सिलाई में डालने के बाद इसको हम ऐसे बनाएंगे सीधा। तो ये हमारा फंदा बढ़ भी गया और हमारा जो फंदे में होल भी नहीं हुआ। और अब इस फंदे पे मैं ये लगा लूँगी मार्कर, जिससे कि ये बीच का फंदा यहाँ मुझे पहचान रहे कि मैंने इसमें फंदे बढ़ाए हैं। ये देखिए, ये बीच वाला फंदा है और यहाँ मैं इसको ऐसे डाल लूँगी। और ये जो इस बीच वाले फंदे के साथ ये वाला धागा है, इसको उठा के सिलाई में फिर इसी तरीके से डालना है और फिर ये बना लेना है। ये देखिए, ये अब एक फंदा ये वाला बढ़ा है, ये वाला, और एक फंदा ये इधर वाला। अब जो फंदे हमने इसके साथ बढ़ाए हैं बीच वाले के, अब हमें ये बीच में रखकर, अब ये तीन फंदे हैं इसके साथ फिर हमें हमेशा, जैसे देखिए ये वाला फंदा जो है ये सीधा चलेगा, इसके साथ साथ फंदा बढ़ेगा। यहाँ पर अगली सिलाई में फिर मैं आपको दिखाती हूँ। अभी मैंने यहाँ पर एक एक फंदा बढ़ा लिया, एक एक इधर और एक इधर। अब ये सीधी सिलाई बनेगी पूरी, और अब ये पूरी सीधी सिलाई बना के फिर उल्टी सिलाई बना के जब फंदा यहाँ बढ़ेगा फिर मैं आपको दिखाती हूँ।
अब देखिए, यहाँ पर जो मैंने निशान लगाया है इस फंदे पे, यहाँ हमने फंदे बढ़ाए हैं इसके साथ। ये वाला फंदा बढ़ा हुआ है और इधर बढ़ा हुआ है। अब एक एक फंदे के इधर हमने पहले फंदे बढ़ाए थे। अब हमें ध्यान यही रखना है कि जो नीचे से फंदा चला आ रहा है ये हमें सीधा बनाना है और जो फंदा हमने पहले बढ़ाया था उसके साथ वाला धागा हमें उठा के इसके साथ फंदे बढ़ाना है। और ये जो मैंने ऑरेंज कलर का धागा लगाया, ये मैंने इसलिए लगाया है कि यहाँ मुझे पहचान रहेगी कि इस, ये बीच वाला फंदा है, जिसके जितने फंदे इस ऑरेंज धागे के इधर बढ़ेंगे इतने इधर बढ़ेंगे। ये देखिए आराम से बन जाता है। अब देखिए ये ग्लव्स मैं पहन के मैं बुनाई कर रही हूँ। ये हाफ फिंगर वाला जो हम ग्लव्स बनाते हैं, इसका ये हमें फ़ायदा होता है कि इसको पहन के हम इस तरह का कोई भी, जैसे बच्चे पढ़ने वाले स्टूडेंट होते हैं, बच्चे पढ़ने वाले होते हैं तो वो आराम से पहन सकते हैं। जहाँ ठंडा इलाका होता है ज़्यादा, वहाँ पर इस तरह से बच्चे पहन के रखते हैं जो पढ़ाई करने वाले। तो ये मेरी बेटी है, उसने मुझे बोला था कि मेरे लिए ग्लव्स तैयार करिए आप इस तरह से हाफ फिंगर वाला, और मैं इसी इससे आराम से निटिंग भी कर पा रही हूँ पहन के। तो आप देख सकते हैं ये बहुत ही आसान तरीका है और सुंदर भी लगता है। अब देखिए आप एक बार मैं बता देती हूँ, ये जो बीच वाला फंदा है इसके साथ हमें फंदे बढ़ाने हैं हर बार। अभी मेरे दो फंदे इधर बढ़ गए, दो इधर, चार और एक बीच वाला, पांच फंदे बढ़े हैं। अब मुझे हर बार इधर एक एक फंदा बढ़ाते हुए ये यहाँ से और यहाँ तक, जहाँ तक आप ये देख रहे हैं यहाँ तक सत्रह फंदे करने हैं अंगूठे के। अब सत्रह फंदे जब बीच में बढ़ जाएंगे, उसके बीच में मुझे यहाँ पहले ही दूसरा कलर भी लगाना है। एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ दस ग्यारह फंदे के बाद मुझे क्रीम कलर लगाना है। और जब सत्रह फंदे तैयार हो जाएंगे यहाँ तक, फिर मैं आपको ये बनाने के बाद दिखाती हूँ। सिंपल है बिल्कुल, सीधा उल्टा, जैसे मैंने पहला और दूसरा सिलाई में फंदे बढ़ाए हैं उसी तरीके से बढ़ाने। बस ध्यान यही रखना है कि जो ये फंदा बीच वाला है इसके जितने फंदे इधर हैं इतने इधर रहने चाहिए, और ये साइड वाला जो फंदा आप देख रहे हैं सीधे वाला, ये जो है इसके साथ फंदे बढ़ाने हैं हमें। इस तरीके से फंदे बढ़ते हुए जाने चाहिए। फंदे इधर नहीं बढ़ेंगे, फंदे इस तरफ अंगूठे के बढ़ेंगे। तो ये भी ध्यान रखना है कि ये जो सीधा फंदा है यहाँ से यहाँ तक ये बिल्कुल सीधा रहेगा, इसके साथ साथ इधर इधर फंदे बढ़ते हुए जाएंगे। फंदा बढ़ाने का तरीका मैंने बता दिया कहाँ से फंदा हमें बढ़ाना है। अब बिल्कुल सिंपल सीधी उल्टी सिलाई बनेगी और सीधा यहाँ पर हर बार एक फंदा बढ़ते हुए मैं सत्रह फंदे जब मेरे यहाँ हो जाएंगे, यहाँ से और यहाँ से, अभी पांच फंदे आपको नज़र आ रहे हैं। अभी मुझे यहाँ सत्रह फंदे इकट्ठे करने हैं हर बार सीधी उल्टी सिलाई बनाते हुए। वो बनाने के बाद फिर मैं आपको दिखाती हूँ।
ये देखिए, अब जो ये ऑरेंज कलर का मैंने मार्कर लगाया इस फंदे पे, अब इधर मैंने कुछ फंदे बढ़ा लिए और इधर ये टोटल सत्रह फंदे हैं। आठ फंदे इस फंदे के इधर बढ़े हैं, आठ इधर, सोलह और एक ये बीच का सत्रह। अब ये टोटल यहाँ से यहाँ तक आप देख रहे हैं सत्रह फंदे मैंने बना लिए। ये ये जो अंगूठा के फंदे हैं, ये देखिए, इसलिए मैंने ये पहना हुआ है कि आराम से समझ में आ जाता है कि कैसे फंदे बढ़े हैं। अब सत्रह फंदे फंदे बढ़ाने के बाद अब हमें ये सत्रह फंदे ही बनाने हैं। अब देखिए, ये मैंने इधर के फंदे बना लिए। अब ये सत्रह फंदे जो मैंने बनाए हैं, अब हमें बढ़ाने नहीं हैं, अब हमें सिंपल बनाने हैं। अब देखिए, ये यहाँ से और यहाँ तक जितने फंदे बढ़े हैं ये मैंने बना लिए। अब ये सत्रह फंदे बनाने के बाद हमें यहीं से मोड़ना है और अब ये सत्रह ही फंदे हमें बनाने हैं। ये देखिए, अब फिर हमें इधर से ही मोड़ लेना है। अब ये हमारे सत्रह इधर बीच बीच के फंदे अब हम इनको बनाएंगे। जितना मैंने ये क्रीम कलर से बनाया हुआ है ना, ये सत्रह फंदे हैं, तो ये मुझे यहाँ तक बनाने हैं सारे। यहीं से मुझे मोड़ लेनी है वापस सिलाई और फिर बनाने हैं। ये देखिए, अब देखिए, ये भी जो बीच के फंदे आप देख रहे हैं सत्रह, ये मैं बनाती हूँ। अब ये जितना मैंने सिलाई क्रीम कलर की बनाई हुई है इसमें यहाँ से यहाँ तक, इतना मैं बनाने के बाद जब ब्राउन कलर जोड़ूंगी फिर आपको दिखाती हूँ। ये देखिए, अब जितनी ये मैंने क्रीम कलर की सोलह सिलाई बनाई हुई है, सोलह सिलाई मैंने बनाने के बाद अब मैंने ये ब्राउन कलर जोड़ लिया इसमें। अब ब्राउन कलर की इसमें मुझे एक सिलाई सीधी बनानी है बिल्कुल।
ये सीधी सिलाई बना के और उल्टी सिलाई बना के फिर जब सीधी सिलाई आएगी ब्राउन की तब दिखाती हूँ। ये देखिए ब्राउन की मैंने एक सीधी और एक उल्टी बना ली। अब जो ये हमने बॉर्डर बनाया है एक सीधे का और एक उल्टा, अब जितने भी फंदे ये हमारे सत्रह फंदे हैं, अब इसमें हम एक सीधा और एक उल्टा फंदा बनाएँगे बॉर्डर का। ये जो लंबाई मैंने ली है इसमें, ये अंगूठे के हिसाब से लेनी है। आपका जितना बड़ा अंगूठा है, छोटा बड़ा साइज़ का भी होता है सबका अलग अलग, उसी हिसाब से हमें ये लंबाई लेनी है इसकी। अब मैं ये चार सिलाई सीधे उल्टे की बना के फिर दिखाती हूँ अंगूठा तैयार करके, क्योंकि वीडियो ज़्यादा बड़ी हो जाती है। ये बिल्कुल सिंपल उल्टे सीधे ही बनाने हैं। ये देखिए अंगूठे का बॉर्डर मैंने बना लिया। अब मैं इनको बंद कर दूँगी, घटा देंगे सारे फंदे हम, जो सत्रह फंदे अंगूठे के थे हमारे, ये फंदे मैं अब घटा देती हूँ। ये देखिए अब अंगूठा देखिए हमारा हो गया तैयार इस तरीके से। और ये कोई सा भी किसी भी हाथ में पहन सकते हैं, इसमें हमें ये ध्यान रखने की ज़रूरत नहीं होती कि अंगूठा दूसरे का हमें किधर बनाना है। को, कोई सा भी किसी भी हाथ में, ये वाला इस हाथ में भी पहन सकते हैं, क्योंकि दोनों तरफ से ये इस तरह से नज़र आता है तो ये सीधा उल्टा नहीं होता। जैसे हम पैर के जूते बनाते हैं तो उसमें हमें अंगूठे का ध्यान रखना होता है, इसमें ज़रूरत नहीं होती हमें, अगर एक जैसा डिज़ाइन हम प्लेन बनाते हैं तो। अब देखिए ये अंगूठा इसका हो गया तैयार। अब ये अंगूठा, अब देखिए अंगूठा बनाने के बाद जो 42 फंदे बचे थे उसमें मैंने आठ सिलाई और आगे बना ली। आठ सिलाई बन में यहाँ की जो लेंथ है हथेली की, इस तरीके से ये देखिए, ये सिलने के बाद अंगूठा हमारा यहाँ सेट हो जाएगा। और ये देखिए हथेली की ये लेंथ हो गई है यहाँ पूरी। अब हमें उंगलियाँ बनानी है। अब उंगलियाँ बनाने के लिए मैं बताती हूँ कैसे बनानी है, बिल्कुल सिंपल तरीका बताऊँगी। वैसे तो हम बिना जॉइंट करे भी बना सकते हैं, वो एक फंदा छोड़ के जो बनाते हैं, लेकिन उसमें थोड़ी सी दिक्कत होती है, थोड़ा सा मुश्किल पड़ता है। वो जो लोग नया सीख रहे हैं उनको थोड़ी सी दिक्कत हो, होगी एक ही जो गोल बनाते हैं चार सिलाई से। अब मैं ये तीसरी सिलाई लगा के बताऊंगी कि कैसे बनानी है। अब देखिए जितने भी फोर्टी टू फंदे हैं ये, इसमें से हमें दस और दस और दस, ये इसमें दस फंदे हैं, इस वाली में भी दस हैं और इस वाली में भी दस हैं, इसमें बारह फंदे हैं बीच वाली उंगली में। उसी हिसाब से हमें इनका सेटिंग करनी है। अब ये जो फंदे हैं देखिए दस फंदे हमें बनाने हैं। अब ये पांच फंदे इधर से देखिए ये मैंने ले लिए, ये पांच फंदे इस साइड के हैं और पांच मुझे इस साइड के बनाने हैं। एक, दो, तीन, चार और पाँच। वैसे तो दो सिलाई से भी बन जाता है, तो तीसरी लगा लेंगे हम तो उसको, उसमें थोड़ी सी आसानी रह जाती है बनानी, फंदे जो है ना आराम से बन जाएंगे। अब मुझे ये दस फंदे ही बनाने हैं, दूसरा कलर चेंज करूँगी मैं ये। अब देखिए ये दस फंदे हैं, दस फंदे बनाऊंगी मैं और ये इसमें चार सिलाई बनानी है मुझे पहले, प्लेन बॉर्डर बाद में बनाना है। अब मैं ये चार सिलाई बना लेती हूँ, दस फंदे, फिर दिखाती हूँ। ये देखिए चार सिलाई मैंने ब्राउन कलर से बना ली। अगर आप सिंगल कलर का बनाते हैं तो इसमें चार सिलाई हम बनाने के बाद फिर अब इसमें बॉर्डर बनाएंगे चार सिलाई का। इसकी लेंथ पूरी करेंगे। देखिए चार सिलाई मैंने पहले बनाई है, चार सिलाई का बॉर्डर। अब ये बॉर्डर बना लेती हूँ और बॉर्डर बनाने के बाद फिर दिखाती हूँ।
ये देखिए, जो अंगूठे के साथ वाली उंगली है ये वाली, अब ये वाली उंगली के फंदे जो हैं ये बन गए हैं, इसकी लेंथ हो गई है पूरी। अब इसमें देखिए मैंने कितनी सिलाई बनाई है, एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ दस ग्यारह बारह सिलाई मैंने ये बनाई है टोटल। अब बारह सिलाई बनाने के बाद मैं इनको बंद कर दूँगी, घटा दूँगी फंदे, दस फंदे, पहली उंगली के जो दस फंदे थे वो मैं घटा देती हूँ। ये देखिए, अब ये जो अंगूठे के साथ वाली ये वाली उंगली है इसकी ये तैयार हो गई है। अब आप चाहे तो इसको पूरी कवर कर सकते हैं, लेकिन ये इस तरह से हाफ उंगलियों से ना काम भी अच्छे से हो जाता है आराम से। अब देखिए, अब मैं नीटिंग आराम से कर सकती हूँ इसको पहन के भी, और वो अपने ऊपर है, आपकी मर्ज़ी है कि आप इसको पूरी उंगली तक बनाना चाहते हैं या हाफ बनाना चाहते हैं। तो मैंने ये बंद कर दी। अब जितने भी फंदे बचे हैं, बीच वाली उंगली में मुझे दो फंदे एक्स्ट्रा रखने हैं, दस से बारह करने हैं, और ये तीन उंगली और बची, एक दो तीन, इनमें दस फंदे इसके हैं, दस इसके और बारह इसके। और ये बनाने के बाद और फिर सिलने के बाद फिर मैं दिखाती हूँ। ये आराम से हो जाता है, इसमें बन जाता है, दो सिलाई से भी आराम से बन जाएगी, और तीसरी सिलाई लगा के एक फंदा छोड़ के भी हम बना सकते हैं। वो थोड़ा सा मुश्किल पड़ता है, जो एक्सपर्ट हैं थोड़े से वो बना लेते हैं एक से, एक बार में ही इकट्ठे, उसमें जोड़ नहीं लगाना पड़ेगा। और जो नया सीख रहे हैं उनके लिए मैंने ये बनाई बताई है, ओपन में आराम से बन जाती है, फिर यहाँ हम सिलाई कर लेंगे इसकी। और ये देखिए सिलाई वाली है, इसमें भी कोई दिक्कत नहीं है ना, सिलाई इतनी ज़्यादा दिखाई देती साइड में। और इस तरीके से भी आप बना सकते हैं। और एक वो जो एक फंदा लेके एक छोड़ के बनाते हैं उसमें बस सिर्फ हमारा ये जॉइंट नहीं आता। तो अब मैं ये दूसरे नंबर की उंगली बनाऊंगी जो बारह फंदे लेकर, फिर ऐसे ही ये तीन उंगली तैयार करके फिर आपको दिखाती हूँ इस हाथ का जो होगा तैयार अंगूठा और उंगलियाँ। ये देखिए एक उंगली इसकी हो गई तैयार, सिलने के बाद ये बिल्कुल सेट हो जाएगी इस तरीके से। अब आगे का करके फिर दिखाती हूँ। ये देखिए बन के हो गए तैयार। ये मैंने उंगलियाँ जो बनाने के बाद सील ली है सारी। और कैसा लगा आपको ये डिज़ाइन और मेरा बताने का तरीका, ये देखिए।
बहुत ही आसान तरीके से कोशिश की है मैंने सिखाने की, और आप मुझे कमेंट में कुछ भी पूछ सकते हैं। और आगे मैं दूसरे तरह के ग्लव्स भी बताऊंगी जो उंगलियां नहीं बनाते, जो बिल्कुल इस तरह के सिंपल छोटे और बड़े साइज़ में दोनों में, क्योंकि फंदों का फ़र्क होता है। ये लेडीज़ और के हिसाब के फंदे थे और जेंट्स में और छोटे बच्चों के में कितने फंदे डालते हैं वो भी मैं शेयर करूंगी तरीका किसी दिन आने वाली वीडियो में। और ये देखिए।